प्यारे बच्चों, वर्ग बारह के लिए भूगोल विषय का मासिक जांच परीक्षा का प्रश्न पत्र आ चुका है, जिसका परीक्षा आपके विद्यालय में हो चुका होगा या होने वाला है। उसके उत्तर को मैं इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को बताऊंगा। अपने चैनल Economics+ पर यदि आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लें, क्योंकि जब भी मैं वीडियो डालूंगा नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको प्राप्त होगी। नोट्स देखने के लिए आप मेरे ब्लॉगर के साइट पर जा सकते हैं, जिसका लिंक है W W W dot D R G P eighty two dot B L O G S P O T dot C O M com. तो इससे आप नोट्स देख सकते हैं। अब हम लोग समान निर्देश को देख लेते हैं। समान निर्देश में है कि क्वेश्चन एक से दस तक एक नंबर का क्वेश्चन रहेगा, क्वेश्चन ग्यारह से चौदह तक दो नंबर का, पंद्रह से अठारह तीन नंबर का और उन्नीस से बीस पाँच नंबर का रहेगा। तो बच्चों, हम लोग प्रश्न शुरू करते हैं। तो चलिए हम लोग आज कुछ नया सीखते हैं। पहला क्वेश्चन है, निश्चयवाद की संकल्पना किसके द्वारा प्रस्तुत की गई है? तो ग्रिफिथ टेलर के द्वारा। निम्नलिखित में से कौन सा एक विरल जनसंख्या वाला क्षेत्र नहीं है? तो दक्षिण पूर्व एशिया। तीसरा है, मानव विकास की अवधारणा किस अर्थशास्त्री द्वारा प्रस्तुत किया गया था? तो यह प्रस्तुत किया था डॉक्टर महबूब उल हक द्वारा। इनमें से कौन प्राथमिक क्रिया के अंतर्गत आता है? तो खनन, जो प्रकृति से सीधे प्राप्त होता है। निम्नलिखित में कौन रोपण फसल नहीं है? तो गेहूं रोपण फसल नहीं है। फजेंडा शब्द का प्रयोग किस फसल के बागान के लिए किया जाता है? तो कॉफी बागान के लिए। इनमें से कौन द्वितीय क्रियाकलाप का उदाहरण नहीं है? तो मछली पकड़ना। आठवां है, संभववाद शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किनके द्वारा किया गया था? तो लुसियन फेब्रे द्वारा। नौवां है, निम्नलिखित में से कौन प्रवास का अपकर्ष कारक नहीं है? तो महामारियां। दसवां नंबर क्वेश्चन है, रसदार फलों का उत्पादन किस कृषि की मुख्य विशेषता है? तो यह है भूमध्य सागरीय कृषि की। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, जल प्रदूषण से आप क्या समझते हैं? तो जल के भौतिक, रासायनिक तथा जैविक कारकों में होने वाले अवांछित तथा हानिकारक परिवर्तनों को जल प्रदूषण कहते हैं। बारह नंबर क्वेश्चन है, जनसंख्या वृद्धि से आपका क्या तात्पर्य है? तो जनसंख्या वृद्धि किसी भी क्षेत्र में निश्चित अवधि में लोगों की संख्या बढ़ने को कहा जाता है। तेरह नंबर क्वेश्चन है, प्राथमिक व्यवसाय या प्राथमिक क्रियाकलाप किसे कहते हैं? तो ऐसे समस्त व्यवसाय जिनके द्वारा मनुष्य प्राकृतिक संसाधनों से सीधे भोजन, वस्त्र, आवास तथा अन्य सुविधाएं प्राप्त करता है तथा जिन व्यवसायों को करने के लिए विशेष ज्ञान, शिक्षा की आवश्यकता नहीं होती, उन्हें प्राथमिक क्रियाकलाप कहते हैं।
इसी में अथवा में क्वेश्चन है, खनिज एवं ऊर्जा संसाधन के क्या महत्व है। तो अथवा वाला क्वेश्चन बनाइए या फिर ये क्वेश्चन बना सकते हैं, इसमें आपके पास ऑप्शन है, तो फिर भी हम इसका आंसर बता रहे हैं। खनिज पदार्थ हमारे लिए महत्वपूर्ण है क्योंकि आधुनिक औद्योगिक उन्नति का आधार खनिज पदार्थ ही है। कारखानों में लगी मशीनें, पानी पर तैरते विशाल जहाज, ऊंची इमारतें, विभिन्न प्रकार की धातुओं से बनी वस्तुएं खनिज पदार्थों की देन है। देश की औद्योगिक विकास का आधार खनिज पदार्थ है। यदि मनुष्य के पास धातुएं और खनिज पदार्थ नहीं होते हैं तो आज औद्योगिक उत्पादन और विकास बहुत कम होता। आधुनिक समाज की अधिकांश गतिविधियों के लिए ऊर्जा अत्यंत आवश्यक है। यहाँ पर खनिज और ऊर्जा पूछा गया तो अब ऊर्जा के बारे में है। ऊर्जा बहुत आवश्यक है। इसके उपयोग या उपभोग को सामान्यतः जीवन स्तर के सूचकांक के रूप में लिया जाता है। हम ऊर्जा को जलावन की लकड़ी, जीवाश्म ईंधन एवं विद्युत के रूप में उपयोग करते हैं, जिससे हमारा जीवन आरामदायक और सुविधाजनक बनता है। चौदह नंबर क्वेश्चन है, आधारभूत उद्योग से आपका क्या तात्पर्य है? तो जिनका निर्मित सामान दूसरे उद्योगों के आधार का कार्य करता है वे आधारभूत उद्योग कहलाते हैं। पंद्रह है, स्थानांतरणशील कृषि की प्रमुख विशेषताओं को लिखें। तो इसकी प्रमुख विशेषताएं निम्नलिखित है। पहला है, पेड़ों को काट कर तथा जलाकर भूमि के टुकड़े को साफ किया जाता है। दूसरा, इस प्रकार की कृषि प्रायः मानसून, मृदा की प्राकृतिक उर्वरता तथा अन्य पर्यावरणीय परिस्थितियों की उपयुक्तता पर निर्भर करता है। यदि हेक्टेयर उत्पादन बहुत कम होता है क्योंकि किसान उर्वरक, खाद अथवा अन्य आधुनिक तकनीक का प्रयोग नहीं करते हैं। फिर है, दो तीन वर्षों के बाद भूमि के उस टुकड़े को छोड़ दिया जाता है क्योंकि मृदा अपरदन तथा मृदा की उर्वरकता के कम होने से उत्पादन भी कम हो जाता है। इसी में अथवा में क्वेश्चन है, रोपण कृषि की प्रमुख विशेषताओं को लिखें। तो इसकी प्रमुख विशेषताएं निम्नलिखित है। पहला, इसमें कृषि क्षेत्र का आकार बहुत विस्तृत होता है। दूसरा, इसमें अधिक पूंजी निवेश, उच्च प्रबंधन, तकनीकी आधार एवं वैज्ञानिक विधियों का प्रयोग किया गया है। तीसरा है, यह एक फसली कृषि है जिसमें किसी एक फसल के उत्पादन पर ही संकेंद्रण किया जाता है। चौथा है, सस्ते श्रमिकों की उपलब्धता रहती है। पांचवा, यातायात के साधन विकसित होते हैं जिसके द्वारा बागान एवं बाजार सुचारू रूप से जुड़े रहते हैं। सोलह नंबर क्वेश्चन है, प्रवास के किन्हीं तीन अपकर्ष कारकों का वर्णन करें। तो प्रवास के अपकर्ष कारक है, पहला अपकर्ष कारक वे कारक हैं जो किसी क्षेत्र के अनुकूल परिस्थितियों के कारण लोगों को अपनी ओर आकर्षित या अपने क्षेत्र से प्रवास करने के लिए विवश करते हैं, अपकर्ष कारक कहलाते हैं। इसके अंतर्गत रहन सहन की अच्छी दशाएं, शांति एवं स्थायित्व जीवन, संपत्ति की सुरक्षा, काम के बेहतर अवसर व अनुकूल जलवायु जैसे कारक करते हैं। दूसरा पॉइंट है, नगरों में अच्छे आर्थिक अवसरों, शिक्षा तथा मनोरंजनों के साधनों के कारण लोग चुंबक की तरह आकर्षित होते हैं। तीसरा है, नगरों में उद्योग, परिवहन, संचार, व्यापार तथा वाणिज्य आदि की बेहतर सुविधाएँ लोगों को प्रवास के लिए प्रेरित करती है। आशा है कि यह उत्तर आपको अवश्य मदद करेगा। मतलब ये नहीं लिखना है। अथवा में क्वेश्चन है, प्रवास के किन्हीं तीन प्रतिकर्ष कारकों का वर्णन करें। वो अपकर्ष था, ये प्रतिकर्ष है। तो प्रतिकर्ष कारक, ग्रामीण क्षेत्रों में बेरोजगारी, रहन सहन की निम्न दशाएं, राजनीतिक उपद्रव, प्रतिकूल जलवायु, प्राकृतिक विपदाएं, महामारियां आदि के कारण लोग गाँव से नगरों की ओर प्रवास करते हैं। ग्रामीण क्षेत्रों में बेरोजगारी तो कृषि पर अधिक निर्भरता तथा गैर कृषि गतिविधियों की धीमी समृद्धि रोजगार सृजन को सीमित करती है, जिसके कारण लोग प्रवास के लिए तैयार हो जाते हैं। दूसरा है राजनीतिक उपद्रव। कभी कभी किसी क्षेत्र में राजनीतिक रैलियां हिंसात्मक रूप धारण कर लेती है जो लंबे समय तक चलते हैं, जिससे वहां के लोगों को मजबूरन पलायन करना पड़ता है। प्राकृतिक विपदाएं, पर्यावरणीय समस्याएं प्राकृतिक आपदाओं अथवा मानव क्रियाकलापों द्वारा उत्पन्न होती है। आपदा चाहे प्राकृतिक हो या मानव निर्मित, बड़े पैमाने पर जान व माल की तबाही का कारण बन जाते हैं। इन आपदाओं के प्रभाव के कारण स्थानीय लोगों को पलायन करना पड़ता है। सत्रह नंबर क्वेश्चन है, भारत में लिंगानुपात कम होने के किन्हीं तीन कारणों को लिखें। तो भारत में लिंगानुपात कम होने के किन्हीं तीन कारण निम्नलिखित हैं। पहला, लिंग अनुपात में गिरावट के प्रमुख कारणों में लोगों में शिक्षा का अभाव है। दूसरा, लिंग अनुपात में गिरावट स्त्रियों में प्रसव पीड़ा के समय ज़्यादा मृत्यु दर तथा नवजात कन्या शिशुओं की मृत्यु दर बहुत अधिक होना है। तीसरा, पुरुष प्रधान समाज में व्याप्त सामाजिक धार्मिक मान्यताओं एवं विश्वास के कारण पुत्रों की प्राथमिकताएं लिंगानुपात कम होने के लिए जिम्मेदार है। चौथा है, स्त्रियों का अल्पायु में विवाह होना एक प्रमुख कारक है। अठारह नंबर क्वेश्चन है, नगरीय जनसंख्या के किन्हीं तीन विशेषताओं को लिखें। तो निम्नलिखित है इसकी विशेषता। पहला है घनी जनसंख्या। तो गांव में जहां कम मात्रा में जनसंख्या रहती है वहीं नगरों में बड़ी मात्रा में जनसंख्या निवास करती है। नगरों में जनसंख्या का ज़्यादा होना उस नगर विशेष के औद्योगिक विकास पर निर्भर करता है। दूसरा है अंधविश्वासों का अभाव। नगरीय जनसंख्या में धार्मिक अंधविश्वास देखने को नहीं मिलते हैं। नगर के लोग रोगों को दैव दैविक आपत्ति नहीं मानते, देवियों की पूजा अथवा मंत्रों द्वारा रोगों का उपचार नहीं करते, वह वरन तुरंत डॉक्टर की सलाह पर काम करते हैं। तीसरा है स्त्रियों को स्वतंत्रता। तो नगरीय जीवन समाज में स्त्रियों को भी कुछ स्वतंत्रता होती है। वे धार्मिक सत्संग तथा राजनीतिक दलों या समाज सेवा कार्यक्रमों में स्वतंत्र रूप से भाग ले सकती है।
उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, जनसंख्या संक्रमण सिद्धांत क्या है? जननांकीय संक्रमण की तीन अवस्थाओं का वर्णन करें। तो जननांकीय संक्रमण सिद्धांत का उपयोग किसी क्षेत्र की जनसंख्या के वर्णन तथा भविष्य की जनसंख्या के पूर्वानुमान के लिए किया जा सकता है। यह सिद्धांत हमें बताता है कि जैसे ही समाज ग्रामीण अशिक्षित अवस्था से उन्नति करके नगरीय औद्योगिकरण और साक्षर बनता है तो किसी प्रदेश की जनसंख्या उच्च जन्म दर और उच्च मृत्यु दर से निम्न जन्म दर व निम्न मृत्यु दर में बदल जाती है। ये परिवर्तन तीन अवस्थाओं में होते हैं। प्रथम अवस्था, उच्च प्रजननशीलता में उच्च माता होती है क्योंकि लोग महामारियों और भोजन की अनिश्चित आपूर्ति से पीड़ित है। जीवन प्रत्याशा निम्न होती है, अधिकांश लोग अशिक्षित होते हैं और उनके प्रौद्योगिकी स्तर निम्न होते हैं। दूसरी अवस्था, द्वितीय अवस्था में के प्रारंभ में प्रजननशीलता ऊंची बनी रहती है किंतु यह समय के साथ घटती जाती है। स्वास्थ्य संबंधी दशाओं व स्वच्छता में सुधार के साथ मतस्यता में कमी आती है। तीसरी अवस्था, तीसरी अवस्था में प्रजननशीलता और मतस्यता दोनों घट जाती है। जनसंख्या या तो स्थिर हो जाती है या मंद गति से बढ़ती है। जनसंख्या नगरीय और शिक्षित हो जाती है व उसके पास तकनीकी ज्ञान होता है। ऐसी जनसंख्या विचारपूर्वक परिवार के आकार को नियंत्रित करती है। अथवा में क्वेश्चन है, विश्व में जनसंख्या के घनत्व एवं वितरण को प्रभावित करने वाले कारकों का वर्णन करें। तो जनसंख्या के वितरण व घनत्व को निम्नलिखित कारक प्रभावित करते हैं। पहला भौतिक व भौगोलिक कारक, दूसरा आर्थिक कारक, तीसरा सामाजिक या सांस्कृतिक कारक। तो भौतिक कारक अथवा भौगोलिक कारक, भौगोलिक कारकों में निम्नलिखित को शामिल किया जाता है। पहला, विश्व में समतल मैदानी भागों में उबड़ खाबड़ पहाड़ी व पठारी भागों की अपेक्षा अधिक लोग निवास करते हैं। मैदानी भागों में कृषि, जल सिंचाई, यातायात, व्यापार तथा जीवन निर्वाह की समस्त सुविधाओं के कारण घनी आबादी जनसंख्या मिलती है। दूसरा है जलवायु। तापमान व वर्षा जनसंख्या के वितरण व घनत्व पर स्पष्ट प्रभाव डालते हैं। विश्व के जिन क्षेत्रों में सम जलवायु है वहाँ विषम जलवायु की अपेक्षा अधिक लोग निवास करते हैं। अधिक तापमान तथा अधिक शीत शीतल प्रदेश जैसे मरुस्थल व ध्रुवीय प्रदेश लगभग मानव विहीन है। जिन क्षेत्रों में वर्षा व तापमान समान है तथा अनुकूल जलवायु है वहाँ जनसंख्या घनत्व अधिक है। मृदाएं कृषि योग्य गहरी उपजाऊ मिट्टियों में अधिक जनसंख्या के भरण पोषण की क्षमता होती है। नदी घाटियों में उपजाऊ जलोढ़ मिट्टी बिछी होती है, अतः अनेक प्राचीन सभ्यताओं का विकास भी इन नदी घाटियों में ही हुआ है। यहाँ कृषि के लिए उपजाऊ मिट्टी की प्रचुरता तो है ही, मीठे स्वच्छ जल के स्रोत भी यही नदियाँ हैं। अतः विश्व की सभी नदी घाटियों में सघन जनसंख्या का घनत्व देखने को मिलता है। जल स्रोत, तो झीलें व नदियाँ मीठे जल के मुख्य स्रोत है, जबकि सागर व महासागर जल खारा होने के कारण उपयोगी नहीं है। विश्व की प्राचीन सभ्यताओं का विकास नदी घाटियों में इसलिए हुआ क्योंकि वहाँ पीने व सिंचाई के लिए पर्याप्त जल उपलब्ध था। आज भी नदी घाटियों व मीठे जल की झीलों के आसपास जनसंख्या का उच्च घनत्व मिलता है। दूसरा का है आर्थिक कारक। तो विश्व के जिन भूभागों क्षेत्रों में खनिज की प्रचुर भंडार है वहाँ उद्योगों का विकास हुआ है तथा जहाँ समतल उपजाऊ भूमियाँ हैं वहाँ कृषि का विस्तार हुआ है। ऐसे क्षेत्रों में लोगों को रोजगार के अवसर सुलभ होते हैं तथा अन्य आर्थिक क्रियाएं जैसे यातायात व परिवहन की सुविधाएँ, बैंकिंग व वाणिज्यिक गतिविधियाँ स्वतः ही विकसित हो जाती है। अतः इन क्षेत्रों में नगरीकरण को बढ़ावा मिलता है और लोगों के बसने के लिए अपकर्ष का कारक होते हैं। धीरे धीरे ही सही ऐसे क्षेत्र आगे चलकर उच्च जनसंख्या घनत्व को केंद्र बनते हैं। तीसरा है सामाजिक सांस्कृतिक कारक। तो विश्व के कुछ क्षेत्रों का विकास सामाजिक सांस्कृतिक केंद्रों के रूप में होता है। प्राचीन काल से ही कुछ नगर धार्मिक आस्था के कारण, राजनीतिक गतिविधियों के कारण, वाणिज्यिक गतिविधियों के कारण, जीवन व संपत्ति सुरक्षा दृष्टि से, सैन्य दृष्टि से तथा सांस्कृतिक गतिविधियां, शिक्षा, स्वास्थ्य व मनोरंजन की सुविधाओं के चलते महत्वपूर्ण हो जाते हैं और लोगों को बसने के लिए आकर्षित करते हैं। इस तरह वहाँ मेगा नगरों का विकास हो जाता है। विश्व के सर्वाधिक सघन बसे हुए ऐसे ही नगर व नगर क्षेत्र हैं जनसंख्या का घनत्व सर्वोच्च है। बीस नंबर क्वेश्चन है, वर्षा जल संग्रहण किसे कहते हैं? वर्षा जल संग्रहण क्यों आवश्यक है? तो वर्षा के पानी का बाद में उत्पादक कार्यों में इस्तेमाल के लिए इकट्ठा करने को वर्षा जल संग्रहण कहा जाता है। आपकी छत पर गिर रहे बारिश के पानी को सामान्य तरीके से इकट्ठा करके उसे शुद्ध बनाने का काम वर्षा जल का संग्रहण कहलाता है। क्यों आवश्यक है? तो इसका है पहला, इसे साफ करके स्थानीय लोगों की जल की उपयोग की आवश्यकता को पूरा किया जा सकता है। दूसरा, इसे वर्षा के कम होने या न होने के समय खेतों की सिंचाई के लिए भी उपयोग में लाया जा सकता है। तीसरा, इस ढंग से जल संग्रहण के परिणाम स्वरूप आसपास के भागों में बाढ़ की भी स्थिति नहीं रहती है। चौथा, जल जंगल कटने पर वाष्पीकरण न होने से वर्षा नहीं हो पाती और दूसरे भूजल सूखता जाता है, इसलिए वृक्षारोपण जल संग्रहण में बेहद जरूरी भूमिका निभाता है। ग्रामीण क्षेत्रों में वर्षा जल संग्रहण कृषि उत्पादन तथा कृषकों की आय को बढ़ाता है। वर्षा जल संग्रहण कृषि उत्पाद पर सूखे के प्रभाव को कम करता है। सातवां है, वर्षा जल संग्रहण हमें ऊर्जा संसाधन का कुशलतापूर्वक उपयोग करने की अनुमति देता है। आठवां है, वर्षा जल संचयन प्रणाली की प्रक्रिया द्वारा स्टोर किए गए पानी का उपयोग कई अन्य कार्यों के लिए भी किया जा सकता है। कई घरेलू और छोटे व्यवसाय के लिए वर्षा जल संचयन बिलों को कम करने में मदद करता है। नौवां पॉइंट है, जैसे जैसे जनसंख्या में वृद्धि हो रही है, पानी की मांग भी दिन प्रतिदिन बढ़ रही है। कई हाउसिंग टाउनशिप, कॉलोनियाँ और बड़े पैमाने के उद्योग अपनी दैनिक पानी की जरूरतों को पूरा करने के लिए भूजल का उपयोग कर रहे हैं। भूजल की इस कमी से निपटने के लिए वर्षा जल संचयन की आवश्यकता है। अथवा विश्व के मानचित्र में निम्नलिखित को दर्शाएं, जैसे दक्षिण अफ्रीका कहाँ है? तो यहाँ है। जापान तो दक्षिण अफ्रीका से यहाँ, सॉरी दक्षिण जापान यहाँ पर है, मतलब भारत से दक्षिण कोरिया के बगल में। ग्रीनलैंड, तो ग्रीनलैंड आपका यहाँ पर है ग्रीनलैंड।
उसके बाद है यूएसए, तो यूएसए आपका है, यहाँ आपका यूएसए है कनाडा के जस्ट नीचे। और फिर है मेडागास्कर, तो मेडागास्कर आपका दक्षिण अफ्रीका से थोड़ा सा यहाँ पर ऊपर में है यहाँ पर। तो बच्चों सारा प्रश्नों के उत्तर मैंने बता दिया है, आप लोग बढ़िया से एग्जाम लिखिए। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।